यहां पर देखिए काफी नजर आ रहे हैं यह भी पानी जमा करने के लिए था यह देखिए काफी बरा इस्टूप काफी बरा पत्तर को तराश कर बनाए गया है दूसरी सदी में है और यहां पर पानी भी गिर रहा है कि अगया है कि यह देखिए कि पत्तरों को तराश कर बनाए गया है कि काफी बड़ी इसकील है कि अगरे बहुत बड़ा इस्टूप कि देखिए कि पत्तरों से पानी आ रहा है पहाडों से यहां पर कि नजर आ रही है कि अगरे बड़ी नहीं पर देखिए झाल कि यह रस्ता इस तरह से उपर की तरफ है और यहां से हम केउस देखने जाएंगे काफी खूबसूरत शहर नजरा आ रहा है और काफी हम उचाई पर आये हैं यहां पर तो चलिए अब आइस्ता इस्ता मागे चलते हैं कि हाँ से अब यहां से जीडिना परें रहें कि किस परफ़ा हैं और इस तरह से हम यहां पर पोच गए हैं बहुत ही रिस्की बहुत ही खतरनाक है यह बड़ा है और यह सबसे बड़ा आयरिया है क्या कलाकारी है देख सकते आप तराशकर बनाया गया है लोग लुए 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 वह बहूती अच्छा है काफी बड़ी अडिया है देख सकते हैं काफी बड़ी अरिया वह वह कि बड़ी अरिया है वह घा पहाडि में है इसलिके अंदेर आए आपगे गहां कि यह टॉर्च के जरी में आपको बता रहा हूँ यह देखिए काफी कूपसूरत है इस पहारों को तराज कर बनाया गया है यह देखिए उसके अंदर भी कम रहे है यह आराम करने के लिए इबादत करने के लिए यहाँ पर कुछ परिंदे भी है और यह सबसे बरी गुफा है सबसे बरी यहाँ पर यहाँ पर गोतम बुद गोतम बुद की यहाँ पर मुर्ति भी है यह देखिए काफी बड़ी एरिया है यहाँ पर देखिए बहुत यही भेतरह कि गोतमगुत की यहाँ पर बहुत बड़ी मूर्ति हैं कि बहुत यह अच्छी तारीकी जगे यह बहुत ही बड़ा कमड़ा कर हार चारों तरफ गोतमगुत covered कि यहा पर मुर्तिया है और यहां से बाहर जाने के लिए है रस्ता ये तारी की जगें बहुत ही सुकून है अच्छी जगें ये बेतरीन प्लेस देख सकते हैं यहां पे कुछ घोसले भी है परिंदों के काफी काफी बड़ी अरिया पत्तरों को तराश कर बनाया गया है यह मैं आपको अंदर का हिस्सा बताया यह देखिए एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नव दस ग्यारा कुल 11 और यह साइट में कुछ है क्या देखते हैं। बिल्कुल यहां से भाहर के तरफ जाएगे और इह देखिए यह इमारत दिखती है गंदरपला महार की उसकी इस तरह से नजदीक से काफी बेतरी डिजाइन दी गही है यह उसका मुख्य दुआर है बरा दर्वाजा आई और इसके इस्थुम देखिए इसके जो सुतून है इस सुतून देखिए यह पूरा एक ही पत्तर से बनाए गया है पर काफी मजबूत ही गज़र आती है इसके अंदर और यहां पर कुछ डिजाइन यह नक्ष निगारी जो की गई है यह जो पत्रों पे जो डिजाइन की गई है यह डिजाइन लगबत दूसरी सदी की दूसरी सदी की डिजाइन है और काफी अच्छा और मजबूत पहल है यह काफी देख को अच्छा रखता है बहुत ही अच्छा है काफी खूबसूरत है इसके अंदर जो डिजाइन है जो बनाए गई है काफी अच्छी है कि देख सकते यहां पर और यह महार शहर देखिए महार शहर नजर आ रहा है महार शहर और यह जो है तीसरा फ्लोर है यहां पर जो मैं चड़ रहा हूँ आइस्ता आइस्ता तीसरे फ्लोर की तरफ यहां से देखिए तीसरा फ्लोर है जी हम यहां पर पोज गए है यह देखिए यह तीसरे फ्लोर पर है और यहां पर भी कुछ गुफाय है देख सकती यहां पर यहां पर यहां पर पी कुछ बनाया गया है यह देखिए आराम के लिए और फिर यहां पर सुकून से बैठने के लिए यह तीसरा फ्लोर कि यह एक नंबर यहां पर यह पांच नंबर है यह दो नंबरा है परिदेखिए नंबर लिखा हुआ यहां पर दो नंबर और यह एक नंबर इस तरह से मैं ने यहाँ पे कुल 27 लेनी जो है और यह प्राचीन काल का यह बनाया हुआ है यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे भी कुछ है जी यह भी मैं आपको बता रहा हूँ यह देखिए पूरी गुफाए काफी बेहतरीन बनाय गए है विलकुल काफी अच्छी यहाँ पे प्रीक रहा हे हैं यहाँ पे एक कमरा है बहुत बरहे अराम है यहाँ भी है कि यह देखिए यहाँ पर यह यहाँ और अभी हम तर फ्लोर पर है है अबी जो खेंग देख रहे हैं गंदर पाले महार के यहां पर मैं थर फ्लोर पर आप देख सकते हैं यह ठर फ्लोर के काफि कूप assim अजय कि यहां पर रहा हैं यहां से महार के रूद सकते हैं ये पूरा महार शहर हमको नजर आ रहा है ये देखिए पूरा महार शहर है ये मैं यहाँ पे जूम करके भी बताता हूँ ये देखिए पूरा महार शहर इस तरह से ये बहुत ही अच्छा है और काफी खूपसूरत है उसी तरह से इधर देखिए इससे पहले जो हम गये थे वह बहुत अच्छी अच्छी मारते थी यह भी मैंने आपको यहां पर बताया यहां से यह रस्ता था उपर जाने के लिए यह देखिए कि उपर जाने के लिए रस्ता था है कि यह रस्ता यह भी पहारों को तराज कर बनाए गया है काफी अच्छा है गुफा की शकल में कि इन पहारों को तराज कर बनाए गया है यह रस्ता यहां पे भी पानी के लिए है कुछ पानी के लिए है और इस साथ नंबर की गुफा इदर है आठ नंबर यह देखें यह साथ नंबर यह आठ नंबर है और यह साथ नंबर इस तरह से यह जो गुफाए हैं यह भी हमने देखें यह कुछ हिस्सा यहां पर तूड़ गया है यह देखिए बहुत सारे है कई सारे गुफाए यह आपर एक दो दो तीन कमडों में आराम के लिए बनाय गया है आराम के लिए जगाए हैं हैं बहुत बरा इस्पूप था। इधर यहां प कुछ इमारत की शकल में ही है। कि देखिए हुपर की शकल में यहां पे उपडर में बताया गाए उपर की तरफ यह बनाय गया है नक्स निधारी और यह नीचे की तरफ इस तरह से कुछ कम्प्रे इधर काफ 이상 खोबसूरत अच्छे कंब्रे है पत्तर को तराश कर बनाए गया है यह देख सकते आप और यह सा लग रहा है इधर जो खंबा था वो तूट चुका है यहां पे लगा हुआ